Hello everyone, so welcome back to Theta Gainers. और आज का वीडियो वीकली एक्सपायरी के, मतलब जो अगली वीकली एक्सपायरी आने वाली है उसकी ट्रेड के ऊपर है। ट्रेड मैंने ऑलरेडी डिप्लॉय कर दी है, मैं टेलीग्राम पे उसका भी फोटो डाल दूंगा डिप्लॉयड के कौन कौन से लॉट्स हैं क्या है, यही वाली है, ठीक है। और मैं इसको अभी पूरा एक्सप्लेन करूंगा डेटा वाइज मैंने ऐसा क्यों बनाया है और क्या मीनिंग रहेगा, कौन सा स्ट्राइक है, सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा अभी इसी में, ठीक है। मैंने एक्चुअली थोड़ा सा सारा एनालाइज करके ही बनाया है क्योंकि अपने को थोड़ा सा अभी दिखने लगा है कि विक्स इंक्रीज हो रही है स्लोली से, ठीक है, और स्टार्ट हो गई है आज से। आज भी विक्स इंक्रीज हुई, उसके चक्कर में बहुत सारी स्ट्रेटजीज फेल हुई लोगों की जो नॉन डायरेक्शनल होते हैं, ठीक है। तो हम एक्सप्लेन करूंगा मैं इसको कितना क्या है, ठीक है। तब तक जो भी लोग अभी नए हैं और यूट्यूब पे मेरे वीडियो जो आपने पहली बार देखे हैं वगैरह, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो theta gainers को। और इसमें जो मैंने Playlist ऑलरेडी डाल रखी है ये वाली option selling master class, इसको आप बिगिनिंग से देखो, उसके बाद आप बाकी videos देखो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो आप क्या करें कि जो अगर इसको फॉलो करना हो आपको ये वाला ट्रेड, तो मैंने ट्रेड एक्चुअली टेलीग्राम पे ऑलरेडी डाल दिया है, यहाँ पे डाल दूंगा मैं, शाम को डाल दूंगा, वीडियो के पहले ही डाल दूंगा। और ये पुरानी वाली ट्रेड है वीकली वाली, जो इसके पहले मैंने बजट स्ट्रेटजी करके एक वीडियो आया था, याद है, ये वाला, वो, वो वाला ट्रेड है। वो वाला ट्रेड अभी भी चल रहा है, मैंने उसको अभी जितना एडजस्ट करना चाहिए था उतना कर दिया है, थोड़ा सा लिटिल बिट बुलिश और पुट साइड से थोड़ा सा ऊपर ले आया हूँ मार्केट से, तो अभी तक ठीक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, एडजस्टमेंट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, आज जब वो प्री ओपन में मार्केट 300 पॉइंट गैप अप दिखा रहा था तो हाँ वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती थी मार्केट को, बट मुझे पता था 300 पॉइंट तो ओपन नहीं हो पाएगा, मार्केट में इतनी जान नहीं है, ठीक है। तो मैं ट्रेड यहाँ पे डाल दूंगा कि जिन भी लोगों को ये ट्रेड फॉलो करनी हो, क्योंकि देखो ये ट्रेड लर्निंग वाइज बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ये वाली जो अभी मैं बनाने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि बजट आने वाला है और उसके पहले की ट्रेड्स वो भी नॉन डायरेक्शनल दोनों साइड की सेलिंग की हुई, उनको संभालना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। तो ध्यान से थोड़ा इन चीज़ों को फॉलो करना, तब जाके समझ में आएगा कि कैसे क्या चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। तो जो लोग भी theta gainers के टेलीग्राम channel पे नहीं है वो लोग क्या करें, टेलीग्राम पे theta gainers टाइप करें और डायरेक्टली जाके जिसमें 44K members हैं, 44,000 मेंबर्स हैं, वही अपना channel है उसको ज्वाइन कर सकते हो आप, ठीक है। चलो अब देखो मैं बिगिनिंग से क्रिएट करता हूँ, ठीक है। अब देखो बात ये थी कि मैं मोस्टली आप सब जानते हो कि मैं 25 रुपीज़ वाले ही सेल करता हूँ हमेशा किसी भी एक्सपायरी में हुए, तो इस बार भी मैंने ट्वेंटी फर्स्ट जैन की एक्सपायरी ली और मैंने सेल कर रखा है। मैं फोटो डाल दूंगा, टेलीग्राम पे डली हुई है। 14,900 का कॉल सेल किया मैंने, ठीक है, 29 रुपीज़ के आसपास इसको मैंने सेल मारा है, 3 लॉट। स्मॉल अकाउंट की ट्रेड बता रहा हूँ मैं, जिसकी वजह से आपको समझ आए सब कुछ, ठीक है। और मैंने उसको हेज मारा है 15,000 से। कितने का है ये? 49 रुपीज़ का, और मैंने इसको हेज मारा है। अब देखो ये चीज़ समझो पहले, मैंने यहाँ पे सिर्फ 30 रुपए लिए हैं और यहाँ पे मैंने 49 पे कर दिए, मतलब 19 रुपए ज़्यादा। तो देखो यहाँ पे क्या किया मैंने, मैं चाहता तो इसको डबल डायगोनल में बना के 29 रुपए वाला ही कॉल बाई करता, लेकिन वो कितनी दूर होता, ध्यान से सुनो ना, कितनी दूर होता, 15,300 का कॉल देखता हूँ 28 जैन का, ये 17 का है, पंद्रह दो सौ का, ट्वेंटी थ्री रुपीज़ का फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी फोर रुपीज़, ठीक है। तो अगर मैं ये करता तो देखो पता क्या होता है, इन दोनों को करने में यहाँ पे कितना टू हंड्रेड रुपीज़ का गैप आ गया, बट एक्चुअली मैं बजट की वजह से क्लासिक कैलेंडर बनाना चाहता हूँ। अब देखो क्लासिक कैलेंडर कैसा होता है, क्लासिक कैलेंडर होता है कि मैं फोर्टीन नाइन हंड्रेड ही बाई कर लूँ। तो देखो इसमें क्या होगा, तीस रुपए लिए और सत्तर रुपए दे दिए, तो ये नहीं कर सकता मैं। तो इससे थोड़ा सा ऊपर चला गया मैं, बस सौ पॉइंट ऊपर, उतना दूर गया खाली मैं कि क्लासिक कैलेंडर जैसी फीलिंग भी आए और अपना काम भी हो जाए, ठीक है। इसमें क्या होगा, ग्रीक्स में अगर आप जाओगे तो वीगा पॉजिटिव होगा और थीटा से थोड़ा ज्यादा होगा। अगले वीक से थीटा के ऊपर रिलाई नहीं किया जा सकता रेदर देन एक्सपायरी, ठीक है। तो ये रहा कॉल साइड जो मैंने बनाया है, ओके। अब मैंने पुट साइड में क्या किया, पुट साइड में अब प्रॉब्लम ये आ गई कि मैं, मैंने जो स्मॉल अकाउंट बना दिया है वो मैंने जीरोधा में बनाया है, तो आप जानते हो जीरोधा की दिक्कत क्या है। तो उसमें मैंने जो पी साइड है वो सेल कौन सा किया है, फोर्टीन थाउजेंड, ठीक है, इक्कीस जैन वाला फोर्टीन थाउजेंड सेल किया है मैंने, सेल तीन लॉट। और जो बाई किया है वो कौन सा है, ट्वेंटी एट जैन का थर्टीन नाइन हंड्रेड, ओके, ये मैंने बाई मारा है। तो ट्रेड जाके कुछ ऐसी बनी, देखो twenty nine, forty nine, fifty three, seventy nine, ऐसी जाके कुछ ट्रेड बनी। अब मैं इसको एक्चुअली मैंने सेव करके रखी है, मैं ऑलरेडी दिखा देता हूँ, मैंने ट्रेड ऑलरेडी डाल दी है, क्योंकि कभी-कभी पे ऑफ ग्राफ गड़बड़ होता है, इसलिए आप क्या करो रिफ्रेश कर लो ऑप्स्ट्रा को, उसके बाद पे ऑफ ग्राफ आपका सही आ जाएगा, ठीक है। ये रही ट्रेड, ये ऑलरेडी बनी हुई, ये रहे ओरिजिनल प्राइसेस जिसमें बनी है। थर्टीन नाइन हंड्रेड का पी सेल, फोर्टीन थाउजेंड का बाई, आई मीन फोर्टीन थाउजेंड का सेल और थर्टीन नाइन हंड्रेड का बाई अगले वीक का, इक्कीस का फोर्टीन नाइन हंड्रेड का कॉल सेल और फिफ्टीन थाउजेंड का बाई, मतलब सिर्फ हंड्रेड का गैप है दोनों साइड। तो क्लासिक कैलेंडर भी नहीं बना, थोड़ा सा डायगोनल है बट बहुत लो है आजकल के हिसाब से, ठीक है। अब मैंने ये क्यों बनाया है, कई लोग बोलेंगे सर ये तो बीच में रेड है वगैरह वगैरह, ये मैंने बिल्कुल बजट के हिसाब से बनाया है, उसके अलावा मैंने कुछ सोचा ही नहीं है, इसको बजट के हिसाब से ही क्रिएट किया है मैंने, क्योंकि क्या हुआ कि चार्ट में हमें आसानी से दिख रहा है कि क्या चल रहा है, चार्ट में हमें आसानी से दिख रहा है कि मार्केट ऊपर को जा रही है और विक्स इंक्रीज होना स्टार्ट हो गई है। दिस इज रेयर ना, मार्केट ऊपर को जाए और विक्स इंक्रीज हो, क्यों हो रही होगी? लॉजिक बताओ, बेसिक फंडा, बजट आ रहा है, वरना ऐसे इतनी आसानी से कभी कुछ नहीं होता है। देखो मार्केट ऊपर को जा रही है, फिर भी आज हमारा इंडिया विक्स ये रहा एट परसेंट अप है ना, ये रहा, वैसे ग्यारह बारह परसेंट था बट एट परसेंट अप। सिंपल सी बात है, अगर गलती से विक्स इसके ऊपर गया तो ये स्ट्रेटजी, ये रेड पार्ट बचेगा नहीं, क्योंकि अगर ये आईवी इंक्रीज हुई, आईवी इंक्रीज हुई तो रेड पार्ट गायब हो जाएगा और ये अपने हिसाब से बहुत ज्यादा प्रॉफिट देगा, ठीक है। दूसरा, अब मैंने क्या किया कि मुझे एक्चुअली अल्टीमेटली रेंज भी कवर करनी है, क्योंकि बजट आ रहा है, मार्केट इधर उधर होगी, इधर उधर होगी, तो डाउन साइड की रेंज पंद्रह हजार पे और नीचे की रेंज थर्टीन थाउजेंड एट थर्टी पे, ठीक है। चार्ट में देखते हैं, पंद्रह हजार पे और थर्टीन एट थर्टी, तो ऊपर की तरफ जो कवरेज ली है वो है इस जगह पे, और नीचे की तरफ से थर्टीन एट थर्टी यहाँ। तो ये बनी अपनी रेंज स्ट्रेटजी के हिसाब से। I think it's enough. And अगर हमने क्या किया है, वीगा सपोर्टिव ट्रेड बनाई है, तो ये रहा सेवन परसेंट का वो है ऊपर नीचे, मतलब साढ़े तीन परसेंट ऊपर साढ़े तीन परसेंट नीचे का वो बनाया है पैनल, ठीक है। अब देखो इसमें जो फायदा है एक्चुअली वो ग्रीक्स का है। मैंने ग्रीक्स को थोड़ा कैसा बना दिया है, वन इस टू टू में मैंने थीटा को थोड़ा लॉन्ग मार दिया है, theta long, I mean sorry vega को लॉन्ग मार दिया है। वीगा लॉन्ग की वजह से क्या होगा, डेल्टा तो फुली न्यूट्रल है, वीगा ज्यादा हाई है, वीगा ज्यादा हाई की वजह से क्या होगा कि ये ट्रेड में जब आईवी इंक्रीज होगी तो ये बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी, बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। और इस ट्रेड में हमें कर चाहिए क्या कि जैसा पुराने टाइम में बजट के टाइम पे हुआ था वैसा हो। पुराने टाइम में बजट के टाइम पे क्या हुआ था, देखो बजट के पहले मार्केट थोड़ा शांति बरतता है। देखो ये रहा, ये बजट के पहले के दिन है, ये वाला एरिया, ये बजट के पहले का दिन है। बजट के पहले ऐसा था, ये बजट डे है, ये बड़ी वाली रेड कैंडल, ये बजट के पहले का है। ये किस एक्सपायरी की ट्रेड है जो हमने बनाई है, ये इक्कीस तारीख की एक्सपायरी की ट्रेड है। बजट कब है, एक को, तो इसका मतलब हम किस एरिया में होंगे, हम इस वाले एरिया में होंगे, ये वाला जो एरिया है, ये जो साइलेंट वाला, ये देखो फिफ्टीन फोर्टीन, ठीक है। तो ये वाले एरिया में हुआ क्या था, आईवीज इंक्रीज होना स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। अब आईवीज इंक्रीज होना स्टार्ट हो गई थी मतलब धीरे धीरे असर दिखने लगा था, ठीक है। और बैंक निफ्टी की आईवी उस टाइम पे बहुत ज्यादा हाई निकल गई थी जब जिस दिन बजट डे था, और उसके बाद आईवी क्रश हुआ था। तो ये ट्रेड हम इक्कीस तारीख तक आराम से चला सकते हैं। इस ट्रेड में मेन गेम पता है क्या, इस ट्रेड में मेन गेम है हम कितना बजट के पास जा सकते हैं, हम कितना बजट के पास जा सकते हैं। जैसे पुरानी ट्रेड थी, पुरानी ट्रेड में बिगिनिंग में जो इसके पहले वाला वीक का ट्रेड था उसमें बिगिनिंग में विक्स बढ़ा ही नहीं, आईवी बढ़ा ही नहीं, आईवी में ड्रॉप आ रहा था। वो डेल्टा के मूव के साथ जैसे ही आईवी में ड्रॉप आया उसमें प्रॉब्लम होने लगी और उसको हमने एडजस्ट करना पड़ा। देखो दो तीन एडजस्टमेंट हो गई उस बेचारे में, ठीक है। मैंने एडजस्टमेंट शेयर की थी, कहाँ गई, हम्म, दो तीन एडजस्टमेंट हो गई है इसमें ऑलरेडी अब तक, बट फिर भी कैसे तैसे करके बचा रहे हैं उसको, ठीक है। तो इस बार हमें हिंट मिल गया है कि आईवी इंक्रीज होने लगी है। अब जाके हमने क्या किया है, ये ट्रेड जल्दी बनाई है। आपको नहीं लगता आज मंडे है फिर भी मैंने ये ट्रेड बना दी? यस, मैं वेडनेसडे को ट्रेड बनाता हूँ, बट मंडे को क्यों बनाई है? हम जितना लेट करेंगे कैलेंडर्स का प्राइस, ये जो कैलेंडर है इनका प्राइस इंक्रीज होता चला जाएगा। तो इसका मतलब है आपको आपके हेजेस के लिए ज्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे, और अगर आपको कैलेंडर्स के लिए ऑलरेडी ज्यादा पे करने पड़ गए तो फिर आईवी बढ़ने का फायदा क्या? आपको आईवी बढ़ने से कुछ भी नहीं मिलने वाला, राइट। हमें आईवी बढ़ने का फायदा होना चाहिए। तो ये ट्रेड हम जानबूझ के इक्कीस तारीख तक रखेंगे, हम लेट करेंगे, हम और नजदीक जाएंगे बजट के पास, और नजदीक जाएंगे बजट के पास, क्योंकि यही एरिया होता है जहां पे आपको डेबिट स्ट्रेटजी बनानी चाहिए, बनानी पड़ती है। ये ये स्ट्रेटजी डेबिट है, ऑफकोर्स सी बात है, स्ट्रेटजी डेबिट है। ये जो मिडिल में पार्ट है इसकी ये ये डेबिट जाने वाला है सिंपली। और ये मैंने रेड क्यों दे दिया है, जिसकी वजह से ये जो मूव आएंगे मार्केट में, आईवी इंक्रीज होती है तो क्या होता है, आईवी इंक्रीज होती है तो मूव आते हैं मार्केट में। ये कैंडल्स देख रहे हो बड़ी बड़ी रेड, ये मूव आएंगे तो क्या ये स्ट्रेटजी झेल जाएगी? हाँ, ये स्ट्रेटजी झेल जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी ये 100 150 200 पॉइंट ऊपर नीचे कुछ नहीं होने देगी, और आईवी इंक्रीज होने के बाद अगर वो हुआ तो, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, और इस वाली स्ट्रेटजी से मैं टारगेट कितना मारूंगा, अगर 1.5 लाख रुपए लगे हैं तो मैं टारगेट कितना करूंगा, ऑलमोस्ट 4500, तीन परसेंट, तीन परसेंट मुझे चाहिए इससे। वीकली है, मैं 1.5% रखता हूं, लेकिन इस बार 3%, क्योंकि ऐसे टाइम पे देखो रिस्क के टाइम पे ट्रेड कर रहे हो तो रिस्क का रिवॉर्ड भी वैसे ही होना चाहिए। तो मैं इससे 3% का प्रॉफिट रखने का ट्राई करूंगा और 4500 के आसपास बुक करेंगे इसको हम, ठीक है। जैसे अपनी पुरानी अभी चल रही है, पुरानी वाली क्या है, पुरानी वाली 2000 के आसपास है, 2000 के आसपास है। मैंने पुराने वाले पी में 13900 का पी बुक कर लिया, दो बार पी बुक हो चुके हैं, ऊपर शिफ्ट हो चुके हैं। इस बार मैंने क्या किया है, सुबह सुबह मैंने एक कॉल कट किया था इसमें, मतलब सारा एडजस्टमेंट यहाँ पे है एक्चुअली, सीधे मैंने डाल दिया डायरेक्टली, ठीक है। तो इसके भी एडजस्टमेंट ऐसे ही मैं यहाँ पे टेलीग्राम पे डाल दूंगा। तो ये ट्रेड मैंने आज प्लेस कर दी है, जो लोग फॉलो करना चाहते हैं वो कल भी कर सकते हैं, बट प्लीज ध्यान से ये जो रेड एरिया है उसको कंट्रोल्ड वे में रखना, इतना नहीं कि बहुत ज्यादा बाहर चला जाए। यहाँ पे जैसे आपने देखो मैंने ऑलमोस्ट 53 सेल किए हैं, तब जाके 80 दिए हैं, मतलब मैंने 20-20 रुपीज का वो रखा है, यहाँ पे भी 20 दिए हैं, यहाँ पे भी 20 दिए हैं, 20 रुपीज ही ऊपर रखा है, क्योंकि मैं वो डेबिट देना चाहता हूँ मार्केट को कि मुझे प्रॉब्लम ना हो और वॉलेटिलिटी से, अगर वॉलेटिलिटी बढ़े, क्योंकि ये नॉन डायरेक्शनल है, और अगर नॉन डायरेक्शनल है तो मुझे डेबिट बनानी पड़ेगी, माहौल ऐसा चल रहा है, मैं अभी यहाँ पे नहीं खेल सकता रेशियोज के साथ, बाद में वो चीज़ देखी जाएगी। और अगर इसमें कुछ भी गड़बड़ हुई, कुछ भी हुई, तो इसके जो क्या बोलते हैं एडजस्टमेंट होंगे वो बहुत ईजी होंगे, बिकॉज क्योंकि अगर मार्केट ऊपर गई यहाँ से तो इन दोनों में सेम सिमिलर कुछ भी, मतलब जो प्रॉफिट होगा वही लॉस होगा मोस्ट प्रोबेबली, जैसे इस वाले में हुआ था। तो मैंने क्या किया, सुबह सुबह कॉल काट दिया एक, सुबह सुबह वो कॉल काटने से क्या हुआ, अगर मैं इसमें से, अगर मार्केट में आप देखो कि ये पी साइड है, मार्केट नीचे को आ रहा है और दोनों में सिमिलर प्रॉफिट लॉस हो रहा है, तो आप क्या करोगे, सेल वाले से एक लॉट काट देना, क्योंकि बात तो एक ही है। और जैसे ही आप काटोगे पुट साइड में पूरी ट्रेड डेबिट हो जाएगी, एक क्लिक लगेगा और पूरी ट्रेड डेबिट। सेम चीज मैं कॉल साइड में भी करूंगा, अगर मार्केट भागेगी, कुछ भी नौटंकी हुई, तो मैं क्या करूंगा, इसको ऐसे करके यहां से ऐसे डेबिट मार दूंगा और मार्केट बूम, मार्केट पूरी ग्रीन हो जाएगी। और इसके बाद अगर आईवी इंक्रीज हुई और मार्केट ने डेल्टा मूव दिया अपर साइड में, तो हम 13,736 के ऊपर हर जगह सेफ है और अच्छा प्रॉफिट है।
सिंपल, ठीक है। थोड़ा सा एनालाइज करो कि कैसे क्या मैं क्या बनाना चाह रहा हूँ, और थोड़ा सा ये जो ऑप्स्ट्रा है ना इसका यूज करो, ये इसीलिए बनाए गए हैं जिससे हम इनका फायदा उठा सकें, ठीक है। तो इसको यूज करो, थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल खेलते रहा करो। आज मैंने पूछा था ग्रुप में सबसे कि ये रहा कि what strategy setup you are planning to planning for next week twenty first, तो बहुत लोगों का जवाब यही था कि सर हम लोग क्लासिक कैलेंडर बनाएंगे। बट गाइस थोड़ा ध्यान से सुनो, क्लासिक कैलेंडर में पेमेंट कितना ज़्यादा होगा आप ये बात जानते हो। जब आप क्लासिक कैलेंडर बनाओगे तो उसमें पेमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसीलिए मैंने क्लासिक कैलेंडर ना बना के थोड़ा सा डायगोनल बनाया, गैप कम छोड़ा है लेकिन थोड़ा सा छोड़ा जरूर है, जिसकी वजह से मुझे ज़्यादा पेमेंट ना करना पड़े, ठीक है। तो I think लोगों को समझ में आ गया होगा। ग्रीक वाइज भी डेल्टा फुली न्यूट्रल मैंने कर दिया है, कुछ भी होगा तो डेल्टा हम मैच करते रहेंगे धीरे धीरे। और ये वीगा सपोर्टिव ट्रेड है, थीटा है इसमें बट not वीगा, मतलब वीगा के इक्वल नहीं है, ठीक है। तो मैंने इक्वल भी रेशियो नहीं रखा, रेशियो थोड़ा सा डबल दे दिया मैंने उसको, ओके, ठीक है। अभी इसमें कुछ नहीं हो रहा है, 180 अब जस्ट अभी मैंने लास्ट में ही बनाई थी 3 बजे के आसपास, इसलिए शेयर नहीं की, तीन नहीं 3:25 पे बनाई I think, तो शेयर उसमें नहीं की थी, अभी वीडियो के पहले मैं डाल दूंगा, ठीक है। तो चलो गाइज, और इसमें हम टारगेट करेंगे 3% एटलीस्ट, ओके। चलो बाय बाय, thank you. और जो भी लोग अभी नए हैं प्लीज़ यूट्यूब में theta gainers को सब्सक्राइब कर सकते हैं। टाटा, बाय बाय।